Hello everyone, welcome back to my channel XriGyan। और आज की वीडियो में हम कवर करने वाले हैं क्लास नाइन्थ की हिस्ट्री का चैप्टर फाइव, जिसका नाम है pastoralist in the modern world. इससे पहले हम एक बार ऑलरेडी नोमेडिक सोसाइटी और पेस्टोरलिस्ट के बारे में थोड़ा सा पढ़ चुके हैं, फिर भी इस चैप्टर को भी ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया गया है, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। प्लीज़ पहले एक बार चैप्टर को अच्छे से पढ़ लीजिए ताकि क्वेश्चन आंसर्स करने में आपको सुविधा हो। हम बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है, explain why nomadic tribes need to move from one place to another. What are the advantages to the environment of this continuous movement? Means जो नोमेडिक ट्राइब है, जो ऐसा समुदाय है जो एक जगह से दूसरी जगह खाना बदोश की तरह घूमता रहता है, वो आखिर घूमता क्यों है, रीजंस क्या है और उनके घूमने से एनवायरनमेंट पर क्या प्रभाव पड़ता है। ठीक है, तो आंसर है कि the nomadic tribes had to had no regular fields of their own from where they could get fodder for their cattle. मतलब नोमेडिक ट्राइब्स के पास उनके अपना खुद का इतना बड़ा खेत नहीं है या इतना बड़ा फील्ड नहीं है कि वो अपने जानवरों को वहाँ से चारा मुहैया करा सके, उपलब्ध करवा सके। फॉडर मतलब चारा। ठीक है, they lived with their herd in the low hills of Himalayas from September to April. September to April याद रखिए सर्दियों का मौसम होता है, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, सर्दियों के महीने में नोमेडिक ट्राइब पहाड़ी के निचले हिस्से में रहती है और जैसे ही सर्दियों का मौसम ख़त्म होता है तो वो लोग क्या करते हैं, पहाड़ी के ऊपर की चोटी की ओर चल देते हैं अपने पशुओं को लेकर, और वहाँ जो छोटे-छोटे मॉसेस एंड लिंचेस, जो छोटी-छोटी घास उगी होती है, वो भेड़ बकरियों को खिलाते हैं। Okay, the huge mountains और high altitudes were covered with snow during this period. मैंने कहा ना कि सितंबर से अप्रैल के समय पर यहाँ पर बर्फ जमी होती है। In this area the dry scrubs forest provide pastures for their herds during this period. ठीक है, with the onset of summers, यानी कि सर, गर्मियों की शुरुआत में, as the snow melted and hill sided began to be covered with lush green with a variety of new grasses. तो छोटी-छोटी नई-नई घासें उग के आती हैं पर्वतों की चोटियों पर, हाई एल्टीट्यूड पर। The pastoralist started their northward march for their summer grazing grounds. Northward मतलब नीचे से ऊपर की ओर, नोमेडिक ट्राइब्स क्या करती हैं, अपनी जर्नी को शुरू करती हैं ऊपर की ओर जाना अपने पशुओं को लेकर। Again with the onset of winter, और जैसे ही विंटर शुरू होता है तो वो क्या करते हैं, माउंटेन सारी बर्फ से ढकना शुरू हो जाती हैं, इसीलिए वो सारे अपने चरवाहे जितने भी हैं वो अपने पशुओं को लेकर नीचे आ जाते हैं। इसी तरह से कभी ऊपर कभी नीचे की जर्नी चलती रहती है। The movement of nomadic pastoralists from downward to the upward areas and vice versa allowed sufficient time for natural restoration of vegetation grounds. देखिए, जब जानवरों को लेकर ऊपर गए तो माउंटेन्स के नीचे वाले इलाके को इतना समय मिल गया कि यहाँ छोटी-छोटी घासें उग पाए, राइट। और फिर तीन चार पाँच महीने बाद जब ये नीचे आए तो ऊपर का इलाका खाली हो गया और ऊपर के इलाके को इतना समय मिल जाएगा कि ये फिर से रीस्टोर हो जाए अपने ग्रासेस के साथ। तो एक दूसरे को रीस्टोर होने का मौका मिल जाता है इन नोमेडिक ट्राइब्स की वजह से। सिंपल था, I hope अच्छे से समझ में आ गया होगा। और इससे जो है घास की क्वालिटी भी बढ़ी रहती है और जो जी-, जीव जंतु हैं, जो जानवर हैं, उनकी क्वालिटी भी अच्छी रहती है। Questions 2, discuss why the colonial government in the India brought in the following laws. In each case explain how the law changes the life of pastoralist. तो जो चरवाहे थे उनकी जिंदगी कैसे बदली, ये हमें देखना है। वेस्टलैंड रूल्स क्या है और इससे क्या असर हुआ ये देखते हैं। Wasteland rules, all grazing lands were considered wasteland by the colonial rules as they brought no revenue to them. तो जिस जगह पर चरवाहे अपने गाय बैलों को चराते थे उससे सरकार को कोई भी पैसा नहीं मिल रहा था, तो इसीलिए सरकार ने उस जगह को क्या कहना शुरू किया, वेस्टलैंड, बेकार की जमीन। क्यों? क्योंकि उससे पैसे नहीं आ रहे थे। If this land could be transform into cultivated farmland, अगर उस जगह को खेती के लिए उपयोगी जमीन में बदल दिया जाए जहां कोई कॉमर्शियल फार्मिंग की जा सके, तो क्या होगा, वहां से बहुत सारा पैसा और बहुत सारी रेवेन्यू जनरेट की जा सकती है। जैसे कि जूट, कॉटन, वेट, ऐसा कोई अगर अनाज उगाया जाए तो काफ़ी पैसा निकलेगा। This is why the wasteland rules were formulated. और इसीलिए अंग्रेजों ने पैसे कमाने के लिए इस वेस्टलैंड रूल्स को बनाया। However, they sounded the death knell for pastoralists because increase in cultivated land meant an obvious decline in pastures. जब आप कल्टीवेटेड लैंड्स को बढ़ाते हो तो जो जीव जंतुओं के चरने की ज़मीन है वो डेफिनेटली घट जाती है।
और अगर जीव जंतुओं के चरने की ज़मीन घट जाएगी तो उनकी हेल्थ खराब होने लगेगी और धीरे धीरे वो मर जाएँगे, ठीक है, क्योंकि उनको भोजन नहीं मिलेगा। अब फॉरेस्ट एक्ट देख लेते हैं। Forest Act, these were enacted to protect and preserve forest for timber which was commercially important. तो ऐसे फॉरेस्ट लॉ बनाए गए जिससे हम ऐसे टिम्बर्स यानी कि लकड़ियों को बचा सकें जो अच्छे महँगे कामों के लिए यूज में ली जा सकें, जो महँगी हों। This act change the life of pastoralist, लेकिन इस एक्ट ने पेस्टोरलिस्ट की जीवन बदल दी। They were now prevented for from entering many forest that had earlier provided valuable forage for their cattle. अब ऐसे जंगलों में चरवाहों का घुसना ही मना हो गया। चरवाहे वहाँ से कई प्रकार की लकड़ियाँ, सुगंधित फूल, बहुत तरह के उपयोगी दवाइयाँ, ऐसी चीज़ें ले आकर बाहर बेचते थे, वो भी बंद हो गया। अपने जानवरों को वो खिला पिला कर तंदुरुस्त रखते थे, वो भी बंद हो गया। और घुसने के लिए जंगल में उन्हें हमेशा क्या करना पड़ता था, परमिट्स यानी कि परमिशन लेनी होती थी, और एंट्री और एग्जिट दोनों ही मॉनिटर्ड होते थे, तो इस वजह से काफ़ी दिक्कत होने लगी। ठीक है। Criminal Tribes Act, Criminal Tribes Act, the British government eyed nomadic people with suspicion and disregard on account of their continuous movement. तो किसी एक इंसान की अगर कोई एड्रेस नहीं होगी, ठीक है ना, वो कब कहाँ रहता है ये फिक्स नहीं रहेगा, तो वो कुछ भी करे आप उसको ढूंढ नहीं सकते। मान लो एक इंसान का कोई एड्रेस नहीं है और वो उसने चोरी कर लिया, तो आप उसे कहाँ ढूँढने जाओगे, राइट। तो इस वजह से ऐसे लोगों को अंग्रेज क्रिमिनल की नज़रों से देखते थे। They could not be track down और placed in one particular place. जब भी उन्हें ढूंढोगे तो वो किसी अलग जगह पर मिलेंगे, किसी अलग सिचुएशन में मिलेंगे, इसीलिए इन्हें ढूंढना मुश्किल हो रहा था। Unlike rural people in villages who were easy to identify and control, लेकिन जो लोग गांव में एक घर पे रहते हैं उनका अपना एक फिक्स्ड एड्रेस होता है, ऐसे लोगों को ढूंढना और उन पर शासन करना ज़्यादा ईजी होता है। Hence the colonial power viewed nomadic tribes as criminal. तो जब कॉलोनियल पावर ने नोमेडिक ट्राइब्स यानी कि खाना बदोश समुदायों को क्रिमिनल घोषित किया, the Criminal Type Tribes Act was passed in 1871।
क्रिमिनल ट्राइब्स कब पास हुआ? 1871 में। And it further ruined the lives of pastoralist, और इसने चरवाहों की ज़िंदगी को बर्बाद कर दिया। रूइन मीन्स बर्बाद। Who were now forced to live in notified settlement, और उन्हें एक स्पेसिफिक जगह पर ही रहने का परमिशन मिला कि आप इधर उधर नहीं घूम सकते, एक जगह पर घर बनाओ और वहीं रहो। And were disallowed from moving out without a government permit, और बिना गवर्नमेंट सरकार के परमिशन के आप एक जगह से दूसरी जगह नहीं घूम सकते। ठीक है, नेक्स्ट है ग्रेजिंग टैक्सेस। ग्रेजिंग टैक्सेस क्या है देखते हैं। It was imposed by the colonial government to expand its revenue income. Tax इसलिए ही लगाया जाता है, कोई भी टैक्स हो, ताकि वो सरकार अपनी जेब भर सके या फिर अपने रेवेन्यू को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ा सके। Pastoralist had to pay a tax on every animal they grazed on their pastures. एक खास जगह पर अगर आप अपनी गाय, बैल या फिर भेड़ बकरियों को चराते हो तो उसके लिए आपको हर एक जानवर के ऊपर कुछ टैक्स देना पड़ेगा। This right was now auction out to contractors. Contractors को कॉन्ट्रैक्ट दे दिया जाता था कि ये इस ज़मीन का आपको जिम्मेदारी दे देते हैं, यहाँ पर जितनी भी गाय बकरियाँ भेड़ जो भी चढ़ेंगे उसके लिए आपको इतना रुपया साल में देना होगा। तो अगर एक गाय से सरकार पाँच रुपया लेती थी तो ये लोग दस रुपया लेते थे, क्योंकि इनको खुद का घर भी चलाना होता था। They extracted as high as tax as they could to recover the money they had paid to the state and earn as much profit as they could. दो चीज़ें, सरकार को आप ज़्यादा प्रॉफिट दोगे तो अगली बार आपको फिर से वो कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा, इसलिए वो ज़्यादा टैक्स लेते थे। और खुद के लिए भी तो प्रॉफिट कमाना है, सिर्फ सरकार को ही थोड़ी देना है। तो दोनों ही चीज़ों के लिए वो टैक्स ज़्यादा से ज़्यादा वसूलना चाहते थे। Later the government itself started collecting tax. बाद में कॉन्ट्रैक्टर्स को बीच से हटा दिया गया और सरकार खुद टैक्सेस कलेक्ट करना शुरू कर दिया। This created problem for the pastoralist who were harassed by tax collectors. Tax collect जो भी कलेक्ट करने आते थे वो लोग इन बेचारे चरवाहों को बड़ी परेशान करते थे। It also become an economic burden on them, और एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ता था चरवाहों को, तो ये एक उनके ऊपर एक्स्ट्रा बोझ हो गया। Question number three, give reasons to explain why the Maasai community lost their grazing lands. तो जो मसाई कम्युनिटी थी उनको उनका ग्रेजिंग लैंड कैसे उन्होंने खो दिया, ये आपको बताना है। In 1885, Maasai land was cut in half by an international boundary drawn between the two colonies, British Kenya and Germany, Tang ठीक है, तो दो कम्युनिटीज़ ने कहा कि भाई आधा ये आपका है, आधा ये मेरा है। तो ये लाइन की वजह से क्या हुआ कि मसाई लैंड दो अलग-अलग हिस्सों में बट गया, पहला। ठीक है, दूसरा, the best pastures were reserve for white settlement. और जो बेस्ट पेस्चर्स लैंड था, जो अच्छी ज़मीन थी, जो ज़्यादा उपजाऊ थी, जहाँ अच्छे घास होते थे, वहाँ पर सिर्फ वाइट लोगों के, अंग्रेजों के रहने की व्यवस्था की गई। ठीक है, and Maasai tribes were given arid small areas in South Kenya and North Tanzania. तो साउथ केनिया और नॉर्थ तंजानिया में जो सूखा इलाका था, जहाँ बहुत कम घास होती थी, बहुत छोटा सा जो जगह था, वो किसको दिया गया? वो दिया गया मसाई ट्राइब्स को। This lack of good grazing lands and two year drought led to loss of almost 60% cattles belonging to the Maasai tribes. एक तो ज़मीन छोटी, ऊपर से वो उतनी अच्छी ग्रेजिंग के लिए लैंड थी नहीं, अच्छे घास होते नहीं थे, और इस वजह से ऑलमोस्ट 60% तक कैटल जो थे वो मर गए, गाय बैल बकरी जो भी था सब मर गया। Increased in cultivation and promotion of game reserves added for their use. ठीक है, तो कल्टीवेशन लैंड्स के लिए भी कुछ जगहों को रिजर्व कर दिया गया, कुछ को गेम्स के लिए फील्ड्स बना दिया गया, इससे भी बहुत सारा पेस्चर लैंड खत्म हो गया। With the increasing power of, of the colonist and their adverse impact on the Maasai social life, this community gradually lost its all grazing lands. तो कॉलोनियलिज्म के बढ़ने की वजह से मसाई कम्युनिटी ने क्या किया, अपना सारा ग्रेजिंग लैंड धीरे-धीरे खो दिया। फोर्थ क्वेश्चन है, there are many similarities in the way in which the modern world force changes in the life of pastoral communities in India and East Africa. Write about any two example of changes which were similar for Indian pastoralists and the Maasai herders. तो इसका आंसर है, there are many similarities in the way in which the modern world force changes in the lives of pastoral communities in India and East Africa. तो भारत और ईस्ट अफ्रीका में बहुत सारी ऐसी समानता है, ठीक है, जो मॉडर्न वर्ल्ड यानी कि आधुनिक युग को फोर्स कर रही है पेस्टोरलिस्ट कम्युनिटी के चेंज में। ठीक है, तो मॉडर्न वर्ल्ड में भी पेस्टोरलिस्ट कम्युनिटीज का जो चेंज आ रहा है इंडिया और ईस्ट अफ्रीका में, उसके बारे में समानता दिखानी है कि भारत और ईस्ट अफ्रीका में क्या समानता है।
पहला, all uncultivated land was seen as waste land by colonial powers. अंग्रेजों के समय में ये देखा जाता था कि जो खेती वाली ज़मीन है वो यूजफुल है और जो ऐसी ज़मीन है जब जहाँ खेती नहीं हो रही है वो वेस्ट लैंड माना जाता है। It produced neither revenue nor agricultural products, ना तो वहाँ से कोई अनाज उगता है और ना ही उससे कोई पैसा मिलता है। This land was brought under cultivation, और ऐसे ज़मीन को कल्टीवेशन के लिए शुरू कर दिया जाता है, खेती शुरू कर दी जाती है। In most areas the land taken over actually grazing tracts used regularly by pastoralist. So expansion of cultivation inevitably mean the decline of pastures. तो जब आप वहाँ खेती करने लगोगे तो वहाँ बकरियों को और भेड़ों को चरने तो दोगे नहीं, और ऐसे में चरवाहों के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई, चाहे वो इंडियन चरवाहे हो चाहे वो मसाई कम्युनिटी हो अफ्रीका की। ठीक है। From the 19th century onward, the colonial government started imposing, imposing restrictions on the pastoral communities. They were issued permits which allowed them to move out with their stocks, and it was difficult to get permits without trouble and harassment. तो 19वीं शताब्दी में, 19वीं सेंचुरी में कॉलोनियल गवर्नमेंट जो थी उन्होंने टैक्स लगाना शुरू किया और साथ ही साथ रेस्ट्रिक्शंस लगाने शुरू किए कि आप अपने जानवरों को लेकर इधर उधर नहीं चरा सकते। इसके लिए आपको सरकार से परमिट्स लेना होगा और ऐसे परमिशंस के चक्कर में पेस्टोरलिस्ट जो है वो परेशान हो रहे थे, उनको हरेस हो रहा था। Those found guilty of disobeying, जो रूल्स नहीं फॉलो कर रहे थे, जो बात नहीं मान रहे थे सरकार की, उनको बहुत तरह की पनिशमेंट दी गई। ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए keep studying, keep growing, have a great day. कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, आपकी हर क्वेश्चन का सवाल जवाब देने की कोशिश हम ज़रूर करेंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैव ए ग्रेट डे।